इंक्वायरी करी है तो मैं चला कि राधे भी जिंदा है। तो मुझे दे दीजिए, एक माँ को बच्चा दे दीजिए। अगर नहीं कि तुम कहते हो मर गया तो उसका प्रूफ तो दो मुझे, उसकी लाश तो दो, डेड बॉडी तो दो, कहाँ है, कैसे प्रूफ तो दो। मैं तेर बारह तेरह किलो मेरा वज़न घट गया जब से। उसके बाद बीमार थी, मैं हॉस्पिटल में भर्ती रही हूँ। उसके बाद थोड़ा सा ही होश आते ही मैं लखनऊ गई हूँ। मैंने सुप्रीम कोर्ट के वकीलों को देखा, जो चक्कर काट रही हूँ। सुप्रीम कोर्ट में उन्नीस तारीख को जा रहे हैं, हम वहीं न्याय मांगेंगे। सुप्रीम कोर्ट से भी कहेंगे कि हे परमात्मा, तुम ही सबको दुनिया को न्याय देते हो, हमें भी हमारे बच्चे को न्याय दे दीजिए, इस किन्नर समाज को तो न्याय दे दीजिए।
एक बेहद खूबसूरत बच्चे ने महाराष्ट्र में जन्म लिया, मगर जिस माँ बाप के घर में उसने जन्म लिया था, उसी माँ बाप ने उसे एक आश्रम में फेंक दिया, क्योंकि शायद उन लोगों को पता चल गया था कि ये बच्चा किन्नर है और किन्नर को हमारे समाज में कोई जगह नहीं दी जाती। यही वजह रही कि उसे वो लोग फेंक कर चले गए। आश्रम वालों ने उसे अपने पास रखा दो या चार दिन या दस दिन। उसी दौरान उन्होंने गूगल पर सर्च किया कि किन्नर आश्रम कहाँ है, तो वो बुलंदशहर के खुर्जा में जो रंजना अग्रवाल ने खोला, उनका नंबर उन्हें प्राप्त हुआ। अब वो लोग उस नंबर पर कॉल करते हैं, रंजना अग्रवाल से उनकी बातचीत होती है। रंजना अग्रवाल खुर्जा से और महाराष्ट्र तक का सफ़र तय करती हैं और वहाँ से उस बच्चे को गोद लेती हैं, वहाँ से उस बच्चे को आश्रम के लिए लेकर आती हैं। वहाँ वीडियोग्राफी भी वो करती हैं, फोटोग्राफी करती हैं, जिनसे वो बच्चा गोद लिया जा रहा था। उसके बाद में वो खुर्जा अपने आश्रम में पहुँचती हैं, क्योंकि आश्रम की अभी नींव रखी गई है, तो वहाँ वो अपने घर पर ही एक रूम इस तरह का बना हुआ है कि वहाँ कोई भी किन्नर आके रुक सकता है या कोई बच्चे की अगर पालन पोषण की बात होती है तो वो पाल पोस भी सकती हैं वहाँ पर। अब सवाल ये खड़ा हो जाता है कि जो यहाँ पर बाल कल्याण समिति है उसको नॉलेज में डालना ज़रूरी था। वो जाकर उन्हें बताती हैं कि इस तरह से हम एक बच्चे को महाराष्ट्र से गोद लेकर आए हैं, और जब वो जिस तरह से उनका कहना रहा कि जब वो बच्चा लेने के लिए महाराष्ट्र जा रही थीं तो वो बता कर भी गई थीं, मगर अभी वो संशय में थी कि कहीं बच्चा उनसे छिन ना जाए, किसी तरह की कोई परेशानी आपदा ना आ जाए। वो मीडिया के सामने रूबरू होती हैं, मीडिया को बताती हैं कि जिस तरह से वो बच्चे को गोद लेकर आई हैं, वो सारी बातें बयां करती हैं। अब जिस तरह बच्चा जैसे ही हाईलाइट होता है, बाल कल्याण समिति की निगाह उस पर टिक जाती है और वो लोग धोखे से उस बच्चे को रंजना अग्रवाल और उनके पति के समेत अपने ऑफिस में बुलाते हैं और वहाँ उस बच्चे को उनसे छीन लिया जाता है और छीनने के बाद में वो उन्हें प्रक्रिया की धता पड़ा देते हैं कि पहले।
मथुरा भेज दिया जाता है और वो बच्चा जिस तरह वो भागदौड़ भी करती हैं, डीएम सर के पास जाती हैं, एसएसपी से जाके गुहार लगाती हैं और भी जहां नेतागण थे उनसे जाकर रोती हैं कि मुझे बच्चा किसी तरह से वापस दिला दीजिए। मगर बाल कल्याण समिति के कान पर जो मन्नतें की कि बच्चा बीमार है, बच्चे को कभी भी कुछ भी हो सकता है, मगर उसके बावजूद भी बच्चा उन्हें वापस नहीं दिया। लास्ट में उन्हें बताया गया कि बच्चा ख़त्म हो गया। रंजना अग्रवाल ने काफ़ी मन्नतें की कि बच्चे की बॉडी ही उसको दे दी जाए, जिस बॉडी का वो अंतिम संस्कार संस्कार करा सकें, मगर वो बच्चे की बॉडी ना उन्होंने दी, ना बच्चे को लास्ट तक भी उन्होंने दिखाया। इसी कड़ी में आज पंजाब से हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं, आई हैं जानकारी लेने के लिए कि उस बच्चे का क्या हुआ। हमारे ऑफिस पर आके जानकारी लेने के लिए आई हैं। मैम, आपका स्वागत है और सबसे पहले आपका नाम पूछना चाहूँगा।
मेरा नाम यशिका है और मैं चंडीगढ़ पंजाब से आई हूँ, बुलंदशहर। और मेरा मुद्दा यही है कि वो बच्चा कहाँ पे है, क्योंकि वो बच्चा वो हमारे समाज का बच्चा था, वो वो हमसे बिलोंग करता था। हम भी हम हम मतलब हम भी बच्चे थे उस एक एक समय पे। तो ऐसे बच्चा वो ऐसे सरकार मतलब ऐसे चाइल्ड वेलफेयर कमेटी उनको गायब कर देगी तो हम कहाँ जाएंगे? ये पहल जो पूरे इंडिया में किसी ने नहीं सो, किसी इंसान ने नहीं सोचा जो रंजना ने जी ने सोचा। एक बच्चे को, एक आम इंसान को तो हर एक आम इंसान के बच्चे को तो हर कोई पाल लेता है, चाहे वो लड़का हो लड़की।
जैसे आप पंजाब से और यहाँ तक का सफ़र तय किया है, कोई और भी काम रहा या सिर्फ बच्चे के लिए आप आए हैं?
मैं वो वीडियो देख के मैं बिल्कुल विचलित हो गई। वो तो नन्हा सा बच्चा है, वो क्या बोलेगा, वो क्या किसको अपनी बात बोल रखेगा, किसके सामने? वो तो सरकार के सामने भी नहीं बोल सकता कि मुझे ये चीज़ चाहिए। वो तो मासूम सा बच्चा है। तो वो बच्चा कहाँ है? आ, मेन मुद्दा, असल मुद्दा यही है मेरा, डीएम साहब से, उत्तर प्रदेश सरकार से मेरा यही अ, मुद्दा है कि वो बच्चा कहाँ है, क्योंकि अ, जैसे वो अगर वो बच्चा वो ज़िंदा है तो वो हम हमें हमें हमारी कम्युनिटी को मिलना चाहिए। अगर वो आपके हिसाब से वो मर गया तो वो उसकी डेड बॉडी कहाँ है?
खाली किन्नर समाज में ही नहीं, देश के कोने कोने में जिसने भी ये इस खबर को देखा, उस बच्चे के ख़त्म होने की खबर सुनी, उनका दिल दहल गया। क्योंकि बच्चे को जिस तरह मांगने की रंजना अग्रवाल ने कोशिश की थी, भरसक प्रयास किए थे, हम लोगों ने भी जाकर वहाँ पर कवरेज करके दिखाया था, मगर उसके बावजूद भी उन लोगों के कान पर जूं नहीं रहेंगी और वो बच्चा आखिर में ख़त्म हो गया। मगर इस बात का भी कोई किसी तरह का सबूत उन लोगों ने पेश नहीं किया है कि बच्चा ख़त्म हो चुका है। सिर्फ उन्होंने ऑरली ये कह दिया कि बच्चा ख़त्म हो गया। इसी सवाल के जवाब के लिए ये यशिका मैम यहाँ पर आई हैं।
पंजाब से कि आखिर बच्चा गया कहाँ। अगर बच्चा ख़त्म हुआ है तो उसकी बॉडी किस तरह से उन लोगों ने जो है बॉडी का क्या किया, क्या मतलब बताइए।
हाँ, मैं ये बोलना चाहूँगी कि वो बच्चे की बॉडी कहाँ है? अगर बच्चे की बॉडी हमें मिलनी चाहिए, रंजना जी को मिलनी चाहिए, हमारे समाज को मिलनी चाहिए, क्योंकि बच्चा तो हम हमसे बिलोंग करता है ना।
हम्म।
तो वो किन्नर समाज, हमारा पूरा किन्नर समाज ये जानना चाहता है कि वो बच्चा कहाँ है।
हम्म। हम्म।
सिर्फ मैं नहीं जानना चाहती, पूरे देश के हर हर आम नागरिक जानना चाहते हैं वो बच्चा कहाँ है। और ऐसे हर बच्चे जो किन्नर समाज के पैदा होते हैं, मैं ये चीज़ एक बात और बोलना चाहूँगी कि जो ऐसे बच्चे वो कहाँ जाते हैं, उनका कौन सा डेटा है। मैं तो आपसे ऐसे बच्चों का पूरा जो एक पूरा खाका होता है वो उसकी मांग करना चाहती हूँ कि ऐसे बच्चों का डेटा कहाँ पे है।
आप इस समाज में जैसे आप पहुँचे तो किस तरह से आप पहुँचे? जन्म से आप ऐसे थे या फिर आपको वहाँ भेजा गया, किस तरह, किस उम्र में आप गए, थोड़ा अपने बारे में बताइए।
अ, मेरा मेरे साथ ये हुआ कि मैं गलत शरीर में पैदा हुई थी। मेरी फीलिंग लड़कियों वाली थी।
हम्म।
मैं लड़ मुझे लड़कियों की तरह रहना अच्छा लगता था। तो ये सब हरकतें देख के तो मेरे घर वालों ने मुझे एक्सेप्ट नहीं, नहीं किया, निकाल दिया। तो बच्चा कहाँ जाएगा? अब मुझे मे, मेरे पास कोई सोशल सपोर्ट नहीं था।
कितनी उम्र रही होगी आपकी उस दौरान?
तेरह चौदह साल।
तेरह चौदह साल आपकी उम्र रही।
हाँ हाँ।
तो फिर आपके घर वालों ने क्या किया?
मुझे निकाल दिया कि मतलब समाज को हम क्या बताएंगे, समाज में हम समाज को क्या बताएंगे कि हमारा बच्चा किन्नर है, हमारे तो मूछें नीची हो गई ना, ऐसे बोलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने निकाल दिया, तो हम मैं मैं कहाँ जाती, मेरे पास कोई सोशल सपोर्ट नहीं था।
रंजना अग्रवाल भी हमारे साथ में हैं, उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। हाँ मैडम, ये बताइए कि जैसे पंजाब से ये आए हैं, इस तरह से किन्नर समाज से कितने लोग आपको सपोर्ट कर रहे हैं?
मेरे पूरे भारत के देश के किन्नरों का बार बार फ़ोन आ रहा है, रंजना जी क्या हुआ, कहाँ है बच्चा? बहुत गुस्से में है किन्नर समाज और बलिया से इधर उधर से आने वाले हैं, पर मैंने रोके पड़ी हूँ, बहन जी पहले मैं ही कर लेती हूँ, पहले पूछ लेती हूँ कहाँ है बच्चा, कहाँ नहीं है।
क्या प्रक्रिया चल रही है अब आपकी?
मेरी प्रक्रिया ये हो रही है, मैं लखनऊ गई हूँ उसी बीच में, लखनऊ में अधिकारी मंत्रियों से मिला, परंतु कुछ नहीं हुआ।
अच्छा रंजना, एक बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा।
जी।
वो अच्छा ही बात है कि आप महाराष्ट्र गए, वहाँ से बच्चा लेकर आए, हमने पूरी कवरेज भी दिखाई थी शुरू से लेकर लास्ट तक भी। बच्चा, बच्चे को आपको लालन पालन करने के लिए समय मिला था, कितने समय तक बच्चा आपके साथ रहा था?
जी। मेरे पास दस पंद्रह दिन, पंद्रह दिन बच्चा रहा था।
पंद्रह दिन तक।
हाँ, दस पंद्रह।
एक माँ ने जिसने जन्म दिया वो तो उसे फेंक कर भाग गई वहाँ, है ना? आप उसको लेकर आए थे वहाँ से बच्चे को। आपको वो ऐसा कौन सा लालच है जिसकी वजह से आप बार बार इसके पीछे, मतलब इस तरह?
मेरा लालच है मानवता।
मानवता सबसे बड़ी होती है, क्योंकि इनके लिए युग युग में किसी ने भी बच्चे को किन्नर बच्चा जब देखते हैं कि हमारे किन्नर पैदा हुआ है तो बच्चों को फेंक देते हैं इधर उधर। कि इसीलिए मैंने एक मानवता के अनुसार मैंने ये पहल की कि जिस चीज़ बच्चे को मैं ले लेती हूँ तो इसे पालूँगी तो हर माता बहनें एक मिसाल दे सकती हैं कि रंजना का तो पैदा भी नहीं हुआ था, उसने बच्चा पाल लिया किन्नर बच्चा, तो हमारा तो पैदा हुआ हम क्यों फेंकें। इसको एक भारत में शुरुआत करना चाहती थी मैं इस पहल को, क्योंकि भारत में मैंने देखा पाँच साल रिसर्च करा, इनका तो दर्द भी बहुत बुरा है, भयानक दर्द। मेरे पास मैं ब्यूटिशियन सिखाती हूँ, समाज सेवा शुरू से ही करती हूँ। मेरे पास किन्नर समाज के बच्चे आए, हमारे यहाँ एक रूल है, आधार कार्ड दीजिए और सीखते रहो। मैंने कहा बेटा आधार कार्ड जमा, बोले नहीं हमारे पास नहीं। मैंने क्यों? बोले हमारे तो आधार कार्ड भी नहीं, वो नहीं है, हमारे माता पिता नहीं है, हमें पता नहीं है कौन है। मैं बोली ठीक है। जब पता चली कि बूढ़े किन्नर भी ज़्यादा नहीं होते, मैं बोली भाई कहाँ जाते हैं, क्या होता है? उन्होंने पूछ कहा दीदी आपका तो पति भी होता है, बेटा भी होता है, समाज भी होता है, वृद्ध आश्रम भी खुले हुए हैं, वहाँ तो बुढ़ापा काट लोगे। बोले ना तो हमारे वृद्ध आश्रम और ना ही हमारा पति, ना बेटा, ना कोई समाज, हम कहाँ जाएंगे बुढ़ापे में। मैं बोली फिर क्या होता है? बोले जीते जी तो मर गए और मरने के बाद और ख़राब है हमारी स्थिति। मैं बोली वो क्यों? बोले हमारे लिए तो शमशान घाट भी नहीं है। इस दर्द को देखते हुए मैंने ये अपने गहने बेचकर आश्रम की नींव रखी थी। क्यों? क्योंकि भैया दर्द होता है, पीड़ा होती है, क्योंकि हम भी इंसान हैं। इंसानियत के नाते मैंने उस बच्चे को लिया और इसी को आज अगर ये बच्चा लेके इन्होंने मार दिया तो फिर कोई भी माता बहनें, कोई भी इस समाज में कोई भी बच्चा नहीं लेगा। इसीलिए मैं इस बच्चे को न्याय दिलवाना चाहती हूँ। जो माँ बुलंदशहर से लेके महाराष्ट्र तक लेने जा सकती है जान बचाने, क्या उस, उस वो माँ आज वो सुप्रीम कोर्ट तक नहीं जा सकती लड़ने के लिए? जा
चलिए, लड़ाई तो आपकी चल रही है, अभी चलती भी रहेगी, मगर मुझे थोड़ा ये बताइए, जब आप महाराष्ट्र गए थे तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती मैं मान के चलूँगा कि आप वहाँ से डॉक्यूमेंट पूरे करके नहीं लेकर आए।
यही मैं लेके आई हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला। आते हैं तेईस तारीख को यहाँ आई हूँ, तेईस तारीख को सबको दिखाया, आपने भी कवरेज करी। मैंने उसमें सीधा कहा मैं कभी छल वाली नहीं हूँ लेडीज, मैंने कभी बच्चा नहीं लिया।
क्या डॉक्यूमेंट थे? वो तो मना कर रहे थे डॉक्यूमेंट पूरे नहीं है।
हाँ मैं दिखाऊँ बताऊंगी, मैंने आपसे भी कहा था सौ रुपये के स्टाम्प पर लिख के लाई हूँ।
हाँ, स्टाम्प पर लाए थे वो।
हाँ
आपसे हमने भी कहा, आपसे आपने हमसे कहा और उनसे भी कहा था बाल कल्याण समिति वालों से, मगर वो मान नहीं रहे थे ना उस चीज़ को।
जी जी जी। अब देखो मैं आपको वो नहीं मानने थे। अब एक बात कीजिए, बताइए आप, वीडियोग्राफी थी, पूरा देना का और पूरा महाराष्ट्र का अपना पता बता रहे हैं, उन्होंने तो वो भी नहीं मानी। अगर करें हम नहीं मानते वीडियो, अरे वीडियो नहीं मानते, चोरी खुल जाती है वीडियो से, तो वीडियो से तो रेप खुल जाते हैं। जब वो रेप वगैरह मान लिए जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, तो वो वीडियो क्यों नहीं मानी गई? इन्होंने मेरे साथ छल किया, मेरे किधर से बात किस लिए छल किया, इन्होंने मानवता की तार तार कर दिया, ज़िंदगी तार तार उस बच्चे का जीने का अधिकार छीन लिया। और कही थी, मैंने कहा था, आप भी थे कि मैं लिखवा के ले आऊँगी कि मैं महाराष्ट्र जा रही हूँ। फिर बच्चे को छीनने के बाद मैं महाराष्ट्र से क्या नहीं लेके आई, मैं लेके आई हूँ लिखवा के।
अच्छा, फिर आप दोबारा महाराष्ट्र पहुंची।
ये रहा, मैं महाराष्ट्र गई हूँ, लिखवा के लाई हूँ। ये बताइए, देखिए एस एस पी पर पीएम पे गुहार लगाई है और मैंने मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री सब पे गुहार लगाई है। भैया क्या करते हो उनके बारे में? इन्होंने तो छल किया मेरे साथ। ये देखिए, सब पर कह कह के मर गई मैं, सबके लिए लगा रही हूँ मैं। क्या, क्या न्याय नहीं है देश में उस बच्चे के लिए?
अब आप वहाँ से क्या डॉक्यूमेंट पूरे करके लाए हैं?
उस बच्चे में, उसमें डॉक्यूमेंट्स में जनता ने भी लिख के दिया है कि हाँ जनता थी, हाँ, कि ये बच्चा हमारे सामने दिया गया इसको।
जो वहाँ के लोग हैं। हम्म। हम्म।
और वीडियो सबूत है भैया, कोई सबूत लेने वाले इन्होंने तो चार सौ बीस कर इन्होंने
ये कौन सी, ये कौन सी ऐसी डॉक्यूमेंट्री पूरी करवाना चाहते थे जो आप पूरी नहीं करवा, करवा पाए थे वहाँ से?
वहाँ से ये
भाई वहाँ से एक आश्रम ने दूसरे आश्रम को दे दिया, ठीक है, वो लिखित में आपने स्टाम्प पेपर पे लिखवा लिया, वहाँ की जनता ने लिख के आपको दे दिया, वीडियोग्राफी आपने की, यही तो आप कह रहे हैं।
जी। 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 जी।
मगर ये लोग वो, वो कौन सा कागज़ चाह रहे थे?
ये कागज चाह रहे थे नोटों के बंडल, जो गरीब लड़की लेडीज मैं नोट नहीं दे पाई। ये सत्य है। मैंने उस टाइम भी बच्चा मर गया कह रहे थे, जब भी मैंने कही थी कि मैं योगी जी के सामने खोलना चाहती हूँ ये बात। और नोट बंद अभी की बात है, एक भूर चौराहे पे एक बच्चा मिला है, आपको मैं सबूत भी दूंगी सब। गीता पब्लिक स्कूल है, उन्होंने वहाँ गोबर में मिला वो बच्चा लिया, बाल समिति ने आई दस पंद्रह दिन इलाज करवा लिया, और उस पर तो कुछ भी ना तो कारा सारा का इल्जाम लगाया ना कुछ करा, वो बच्चा उन्हें लौटा दिया। भाई वो तो ये
तो आपसे ऐसी कौन सी दुश्मनी थी कि आपको बच्चा नहीं दिया, इस बच्चे से कोई दुश्मनी थी?
कि पता नहीं, यही तो पूछना है। वो बच्चा बिना कारा सारा के वो कैसे दे दिया? वो लड़का था क्या, वो अमीर थी, गीता पब्लिक स्कूल चला रही है बड़ा, तो उन्हें दे दिया। एक स्टाम्प वो होता है उन्नीस, कुछ ना लिखा पढ़ी करवाई, जाके इंक्वायरी करो भी। वो बच्चा क्यों दे दिया? क्या नोट के बदले पहुंच गए थे इसलिए दे दिया? मेरे बच्चे को नोट के बंडल नहीं पहुंचे थे इसलिए ले लिया? क्या वजह थी? ये बात तो मैं पूछना चाहती हूँ।
अब क्या, क्या चाह रहे हैं आप लोग अब?
हम तो ये चाहते हैं मेरे बच्चा जैसा भी है, मैं नहीं पूरा किन्नर समाज। भैया जी इन्होंने जो धोखा करा हमारे साथ, कहा था कारा सारा पर, कारा सारा पे भी बाद में ये कहते हैं उस बच्चे को कारा सारा से क्यों नहीं दिया भैया आपने, भूड़ वाले को, गीता मैडम वाले को? क्या मेरा बच्चा स्पेशल था? क्योंकि इन्हें पता थी। फिर वहाँ का पियन जो कहते हैं वहाँ के, वो कह रहे थे रंजना मैडम ये धोखा करा है आपके साथ, किन या तो लड़का ले सकते हो कारा सारा पे या लड़की ले सकते हो। आज तक ये बता दो किन्नरों को कितनों को दिया गोद, कितनों ने गोद लिया कारा सारा से?
कि जो एक लागू जो संविधान में नहीं था।
मगर वो तो वो लोग तो उसे किन्नर मान ही नहीं रहे थे ना।
कैसे नहीं मानने थे? क्यों अब लड़के को कहने लगो मैं तो लड़की है जी, ये ज़बरदस्ती क्यों नहीं था? किन्नर समाज भी नहीं भी देखा। फिर जब जब लड़का नहीं मानने थे तो मेरे ऊपर एफ I दर्ज करते चले कि रंजना जी आप कैसे कह रहे हो ये किन्नर कहाँ है, दिखाओ देखो जरा। जब तुमने दो तारीख को बच्चा छीन लिया, जब हम चार तारीख को भी गए तो आपने तो एफ I दर्ज करना चाहिए था, उसी टाइम मुझे जेल भेजना चाहिए था। रंजना जी ये रहा बच्चा, वो ये है लड़की या ये है लड़का, तुम कैसे किन्नर कह रही हो? जब वो किन्नर था ना तो जब भी तो मैं किन्नर बोली थी, जब भी तो ये कुछ नहीं कर रहे। क्यों क्यों ये यही पढ़ाई करके आए I S P C S की?
किसी को किसी ने आपको धमकाने की भी कोशिश किया, बता रहे थे बीच में।
जी मुझे कर बहुत धमकी दी गई है, परंतु मैं एक शहीद किन्नरों के लिए मैं शहीद हो जाऊँ तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं समाज के लिए। पहली बात किन्नर समाज
अच्छा, एक एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा। जब बच जब बच्चे की खबर आई थी राधे की कि उसे ख़त्म हुए लगभग, अभी इस बात को एक महीने से ज़्यादा हो गया ना, दो महीने हो गए।
जी हाँ दो महीने।
दो महीने पहले ये खबर आई थी कि बच्चा ख़त्म हो गया, हम लोगों ने खबर को चलाया था। दो महीने से और अब तक का समय, यानी साठ दिन या पैंसठ या पचपन जो भी दिन बैठते हों, इतने दिन आप कहाँ रहे, क्या किया आपने?
मैं तेर बारह तेरह किलो मेरा वजन घट गया जब से। उसके बाद बीमार थी मैं, हॉस्पिटल में भर्ती रही हूँ। उसके बाद थोड़ा सा ही होश आते ही मैं लखनऊ गई हूँ। मैंने सुप्रीम कोर्ट के वकीलों को देखा, जो चक्कर काट रही हूँ। पहले तो मैं गुहार नीचे की स्थिति से लगाती रही हूँ कि सुनवाई कर लें, पोर्टल पर डाल, इधर उधर डाल।
एक सवाल मेरा आपसे है कि अब आप क्या चाहते हैं, उद्देश्य क्या है मैंने आपका इस लड़ाई को लेकर?
मैं मथुरा भी गई भैया जी, मथुरा में इंक्वायरी करी है तो वहाँ पता चला कि राधे भी जिंदा है। अगर राधे जिंदा है तो मुझे दे दिया जाए, हाथ जोड़ के भी। परंतु मैं ये कहती हूँ सरकारों से, अगर राधे जिंदा है तो मुझे दे दीजिए, एक माँ को बच्चा दे दीजिए। अगर नहीं कि तुम कहते हो मर गया तो उसका प्रूफ तो दो मुझे, उसकी लाश तो दो, डेड बॉडी तो दो, कहाँ है, कैसे प्रूफ तो दो। और तुम नहीं कर पा रहे हो ना कुछ, तो हम तो सुप्रीम कोर्ट में उन्नीस तारीख को जा रहे हैं, हम वहीं न्याय मांगेंगे। सुप्रीम कोर्ट से भी कहेंगे कि हे परमात्मा, तुम ही सबको दुनिया को न्याय देते हो, हमें भी हमारे बच्चे को न्याय दे दीजिए, इस किन्नर समाज को तो न्याय दे दीजिए। ये बच्चा मेरा ही नहीं पूरे समाज का। पहली बात, जो काम कर रही हूँ मैं जात बरादरी से अलग कर रही हूँ। क्यों? किन्नर तो किसी के भी पैदा हो सकता है पूरे समाज में। क्या हिंदू मुस्लिम की कोई बटके है कि इसके किन्नर पैदा होगा उसका नहीं होगा? तो मैं तो सभी को गले लगा के चल रही हूँ। क्यों? इनसे पूछो खुद कैसे सड़कों पे पड़े रहते हैं, कैसे कैसे क्या करा है, हैं? उस दर्द को मैंने सहन कर पीड़ा करी है। मेरा बस यही स्वार्थ है कि इनका हक मिलना चाहिए किन्नर समाज को, एक समानता आनी चाहिए किन्नर समाज के लिए भी। बस मेरा यही स्वार्थ है, मेरा और कोई स्वार्थ नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने अपने गहने तक बेच के भी इसीलिए रखी थी कि इन्हें कम से कम ये वहाँ आके रह लें ऐसे बच्चे जो तेरह साल के बच्चों को माँ बाप छोड़ देते हैं। जो दो तरह के किन्नर होते हैं, एक तो होते हैं पैदाइशी, जो पैदाइश में पता चल जाता है। एक किन्नर होते हैं जो हार्मोन्स में बदलते हैं तो जब पता चलती है कि हम किन्नर हैं, उनके माँ बाप को तेरह साल में, किसी को बारह साल में, किसी को पंद्रह साल में जब हार्मोन्स बदलते हैं तो उनके माँ बाप भी उन्हें निकाल देते हैं बारह तेरह साल की उम्र में, तो वो सड़क पर कहाँ जाएंगे? मैं तो उनसे भी कहूँगी समाज के लिए कि भाई उन बच्चों को निकाले ना बाहर, उन्हें आप एक आश्रम बनना है उसमें
अब पंजाब से ये आपके पास आई हैं चलकर, और भी लोग आपके पास आने की बात कह रहे हैं, क्या कहेंगे कि बच्चे को सुनकर जिस तरह बच्चे के लिए प- पता लगा कि बच्चा ख़त्म हो गया है, मगर आपके ज़रिए से शायद इनको ये पता लग रहा है कि बच्चा ज़िंदा है, किसी ने आपसे कहा है, तो विश्वास क्या है आपका कि बच्चा ज़िंदा है अभी?
हाँ जी, मुझे तो लगता है मेरा बच्चा जिंदा, क्योंकि स्वस्थ बच्चा था, कि इतना बढ़िया बच्चा था कि कि मोटा ताज़ा बच्चा एक ऐसे कैसे मर सकता है? अगर इन्होंने कहीं दूध की नली में मर गया, दूध की नली से तो ऐसे तो सभी की माओ से बच्चे मर जाएंगे, कभी दूध की नली में ऐसे नहीं मरता। अगर दूध की नली में दूध फंस कैसे गया, ये भी मेन कारण है। पहले माँ दूध पिलाती है, डकार दिलवाती है, क्या उसे डकार नहीं दिलवाई गई या हत्या कर दी गई है? बच्चा जिंदा।
मगर वहाँ बता रहे हैं कि सोलह साल की लड़की है जो देखभाल वहाँ करती है कोई।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ से भी बच्ची सोलह साल की एक करीबन ऐसी बच्ची थी, यहाँ भी एक चाइल्ड लाइन की बच्ची रहती है, लड़की रहती है, यहाँ भी बच्ची थी ना।
हम्म, हम्म।
तो मैं क्या करूँ, ये तो कहीं ना कहीं सिस्टम में गड़बड़ है यहाँ के। और यहाँ के ये कौन सी पढ़ाई हुई, ये बात पूछो इनसे कि ये किस तहत बच्चा छीन लिया। वो बच्चा लावारिस नहीं था। लावारिस बच्चे वो होते हैं जो कूड़े पे पड़े मिले या दबे हुए मिल जाते हैं, वो लावारिस बच्चे होते हैं। एक माँ के गोद में आके वो छीन लिया, वो लावारिस कैसे हो जाएगा? जो एक माँ के संरक्षण में था, वो मेरी में माँ बाप के में था, अच्छा खासा बच्चा रह रहा, वो लावारिस बच्चा नहीं था। लावारिस वो होते हैं जो सड़कों पे कूड़े पे मिलते हैं, उन्हें लीजिए।
रंजना अग्रवाल को कहीं ना कहीं अभी भी विश्वास नहीं है कि बच्चा उनका ख़त्म हो चुका है। जिस राधे को महाराष्ट्र से लेकर बुलंदशहर तक का सफ़र तय करके ले आई थी और उन्हें पंद्रह दिन तक उस बच्चे को उन्होंने बड़े प्यार से पाला पोसा था, वो ममता आज भी रह रह कर बोल रही है कि बच्चा आज भी दुनिया में है। तो शायद इसी वजह से इस लड़ाई को बंद करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है।
Matrichhaya mother and child care centre, हमारे यहाँ 24 घंटे इमरजेंसी, नॉर्मल डिलीवरी और हाई रिस्क डिलीवरी की सुविधा, नवजात शिशु के लिए आईसीयू की सुविधा, बच्चेदानी के कैंसर की जांच एवं बच्चों के सभी प्रकार के रोगों का इलाज किया जाता है। हमारा पता है डीएम कॉलोनी रोड, निकट वोडाफोन स्टोर, बुलंदशहर।